आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे false rape चार्जेस की। मैं बात करूंगा कल डोमेस्टिक वायलेंस अगेंस्ट वुमेन, हम बात करेंगे उसकी, लेकिन आज आप ये भी समझ लीजिए false rape चार्जेस। आपने अभी vishnu tiwari का केस सुना, वो बेचारा पंद्रह साल जेल काट के आया है, पंद्रह साल false rape चार्जेस। अभी नवंबर में दोस्तों एक आदमी को पंद्रह लाख रुपए दिए क्योंकि उसको, उसके ऊपर सात साल तक मुकदमा चला। वो बेचारा प्रॉपर्टी डिस्प्यूट था, बीटेक में उसने एडमिशन लिया, दो हज़ार दस की बात है, और एक महिला ने उसके ऊपर false rape चार्जेस लगा दिए। महिला की मां ने बोला कि इसने मेरी बेटी का रेप किया और उसको प्रेग्नेंट कर दिया। सात साल तक मुकदमा चला और यह सामने आया बाद में, उसका करियर बर्बाद, यह सामने आया कि जिस लड़की को उस महिला ने जन्म दिया है वो इसका है ही नहीं। पंद्रह लाख रुपए देने पड़े उस महिला को। और ऐसे बहुत सारे केसेस मिलेंगे। रेप बहुत ही दोस्तों, ये थ्री, सेक्शन थ्री सेवेंटी सिक्स में डिफाइंड है और हर पंद्रह मिनट में एक रेप होता है, बलात्कार होता है। ये एक ऐसी चीज है जो अभिशाप है। ऐसे लोगों को तो इतनी कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए कि क्या बताएं जो ये करते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि इन, इन चीजों का गलत फायदा भी उठाया जाता है। कई बार, कई बार तो नहीं, लेकिन होता है ये कि false rape चार्जेस लगा दिए। कल हम बात करेंगे डोमेस्टिक वायलेंस अगेंस्ट वुमेन की। रेप भी उसमें आएगा कि अगर महिलाओं के साथ हिंसा हो तो क्या करें, बहुत राइट्स हैं, कल हम बात करेंगे। आज हम बात करेंगे false rape चार्जेस की, कैसे इससे लड़ा जाए अगर बिना बात के किसी महिला ने आरोप लगा दिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करो, जल्दी से करो, एक सेकंड लगता है, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो और इंस्टा पे मुझे फॉलो करो। तो फॉल्स केसेस की बात कर रहे हैं। देखिए अभी मैंने आपको बताया कि चीजें खतरनाक हो जाती हैं कई बार। सेक्शन थ्री सेवेंटी सिक्स में प्रावधान है, सात साल की सजा होती है, कॉम्पनसेशन भी मिलता है महिला को। और देखिए रेप जो होता है ना, बलात्कार, ये हमारे कानून में बहुत ही प्रॉपरली डिफाइन किया गया है और इसमें तगड़ी सजा है। लेकिन अभी भी मैं मानता हूं कि ज्यादातर केस फाइल ही नहीं होते हैं। एनसीआरबी का अगर आप डेटा देखेंगे तो उसमें अक्यूज्ड को, जो जिसके ऊपर आरोप लगे होते हैं, उसको सजा तक पहुंचाना भी एक बहुत बड़ा काम है। ठीक है, ज्यादातर लोगों को सजा भी नहीं होती है। चलो किसी तरीके से अगर कंप्लेन रजिस्टर करा दी, बहुत लड़कियां तो डर के मारे नहीं कराती हैं, परिवार बोलते हैं नहीं नहीं अगर कराएंगे तो समाज में क्या होगा। अरे भैया समाज, अगर आप ऐसा करोगे तो आप ये सोचो कि जो जिस इंसान ने काम किया है वो तो और करेगा, उसकी तो हिम्मत और बढ़ जाएगी। और ये होता है।
तो इसीलिए कंप्लेन बिल्कुल कराएं और जिन्होंने ये सब काम करते हैं उनको सजा तक ले जाएं, एकदम फांसी दिलाएं उन्हें। हालांकि हमारे कानून में भी इसमें थोड़ी प्रॉब्लम है, ज्यादातर लोगों को कॉन्विक्शन रेट कम है, कॉन्विक्ट नहीं किया जाता है क्योंकि किसी ना किसी तरीके से छूट जाते हैं। तो इसीलिए फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने की मांग चल रही है। और हमारे जो क्रिमिनल लॉ भाई मलिमठ ने तो बोली थी ना, मलिमठ कमेटी ने कि बहुत जरूरी है अब कुछ चीजों को सही करना, बट एनीवे वो एक अलग चीज है। फिलहाल हम फॉल्स केस की बात करेंगे। देखिए फॉल्स केस अगर हो जाए, मान लीजिए कि बलात्कार का झूठा आरोप लग जाए, तो आप क्या कर सकते हैं? तीन चीजें हैं। सेक्शन 376 एफआईआर होती है, कॉग्निजेबल ऑफेंस है ये, वारंट इशू होता है और आप गिरफ्तार, गिरफ्तार कर लिए जाएंगे। कॉग्निजेबल नॉन कॉग्निजेबल में क्या फर्क होता है मैंने लेक्चर में समझाया है, आप देख लीजिएगा, पूरी लॉ सीरीज है ये। तो इसमें सबसे पहले अगर आपको लग रहा है कि कुछ गड़बड़ होने वाली है, मेरे ऊपर झूठे आरोप लग सकते हैं, एविडेंस तैयार कर लो, अपने हथियार तैयार कर लो। तुम्हारे पास एविडेंस होंगे, कॉल रिकॉर्डिंग्स होंगी, कॉल रिकॉर्ड पे रखा करो, रिकॉर्ड करो, चैट्स होंगी, उन सबको तैयार करो। यहां पे एफआईआर फाइल हुई, अरेस्ट होने से पहले ही, मतलब मुकदमा चलने से पहले ही एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई कर दो और आपको कोर्ट ये ग्रांट कर देगा। अब कई बार दोस्तों क्या होता है, ये सच केसेस में जिसमें वाकई में केसेस बलात्कार हुआ उसमें भी एंटीसिपेटरी बेल फाइल हो जाती है। तभी आप देखते होंगे अक्सर कि एक तरफ केस चल रहा है, दूसरी तरफ जो आरोपी है वो खुला घूम रहा है। लेकिन अगर फॉल्स केस हुआ तो आप एंटीसिपेटरी बेल ले सकते हैं, ठीक है, ये चीज। उसके बाद मान लो मुकदमा चल रहा है, तब आप क्या कर सकते हो, crpc के सेक्शन 482 में 482 आप अप्लाई कर सकते हो, उसके खि-, मतलब 482 के तहत crpc क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के तहत। इसमें अगर मान लो कि ये केस आपको परेशान करने के लिए डाला गया है या गलत मंशा है किसी की, जबरदस्ती, आपके पास पूरे एविडेंस है, तो आप अरेस्ट होने के बाद ये कर सकते हो। 482 में सेक्शन 482 के तहत आप यहां पे एफआईआर करवा सकते हो और पुलिस जो है वो इस पे अमल करेगी। तो जिस इंसान ने ऐसा किया है उसके ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन बैठ जाएगी। तीसरी चीज, आप रिट दायर कर सकते हो, हाई कोर्ट रिट लगा सकता है। रिट फंडामेंटल राइट है, अगर कुछ गलत हो रहा है तो हाई कोर्ट जो है इसका इस्तेमाल करके इसको रोक सकता है, गिरफ्तारी को रोक सकता है, ठीक है, निचली अदालतों की कार्रवाई को रोक सकता है अगर false rape चार्जेस हैं तब, तब होगा ये, ठीक है। उसके बाद मान लो कि, अ, केस हो गया पूरा, जैसे अभी मैंने आपको बताया था vishnu tiwari का केस बताया, खैर उसने अभी तक पता नहीं क्या उसका क्या डेवलपमेंट हुई मुझे नहीं पता, लेकिन अभी मैंने आपको बताया था कि अभी 15 लाख रुपए एक आदमी को मिले, उसके साथ यही हुआ था कि पूरा केस कंप्लीट। ये तो बात है अगर आप अरेस्ट नहीं हुए तो आप एंटीसिपेटरी बेल ले लो, ठीक है। मान लो मुकदमा चलने लगा, इन्वेस्टिगेशन हो रही है, चार्ज शीट फाइल हो गई, पुलिस क्या पहले एफआईआर होती है, फिर पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है, फिर इन्वेस्टिगेशन करने के बाद चार्ज शीट फाइल करती है, जो जिसमें इन्वॉल्व है उनके नाम लिखती है। अगर अरेस्ट आप नहीं हुए, जस्ट एफआईआर फाइल हुई है तो तुरंत एंटिसिपेटरी बेल के लिए आप जा सकते हो। अगर मान लो कि एफआईआर फाइल हो गई है, चार्जशीट फाइल हो गई है, मतलब चार्जशीट फाइल हो गई है, तब आप जो मैंने बताया रिट दायर कर सकते हो, चार सौ बयासी लगा सकते हो। अगर मान लो कि चार्जशीट फाइल हो गई, मुकदमा उसका फैसला भी आ गया और आप बाइज्जत बरी हो गए, तब आप बैंड बजा दो, तब आप लिटरली बैंड बजा दो, तब तो ऐसी की तैसी कर दो। इतने प्रावधान है। ipc 211 झूठी कार्रवाई हुई, सात साल के लिए अंदर हो जाएगा, आपको कॉम्पनसेशन भी मिल सकता है। मानहानि का मुकदमा ठोक दो, चार सौ निन्यानवे पांच सौ, सेक्शन फोर नाइनटी नाइन फाइव हंड्रेड में मानहानि का मुकदमा ठोक दो, पंद्रह लाख रुपए भी उसको मिले। सात साल जो बर्बाद हुए हैं उस आदमी के, बीटेक बेचारे ने एडमिशन लिया, झूठे केस में उसको फंसा दिया, अंदर भेज दिया, सात साल केस चला है, पंद्रह लाख बाद में मिले, तीस लाख की मान की थी, पंद्रह लाख दिए। एक सौ बयासी लगा सकते हो, सेक्शन 182 जबरदस्ती किसी को फंसाया गया है, फंसाने के लिए बिना बात के केस दायर किया है, बैंड बजा दो। तो ये सेक्शंस है अगर false rape चार्जेस हुए हैं तो इसमें अरेस्ट होने से पहले तीन आपके पास यहां पे है, तीन आपके पास ऑप्शंस होता है। अगर अरेस्ट नहीं हुए तो एंटिसिपेटरी बेल ले लो, अरे चार्जशीट फाइल हो गई है तो रिट दायर की जा सकती है, चार सौ बयासी फाइल कर दो, फैसला आ गया तो फिर उसके बाद आपके पास 211, एक सौ बयासी है, चार सौ निन्यानवे है, तो ये सब आपके पास अधिकार हैं। ऐसे कोई बच के जा नहीं सकता अगर आपको अपने राइट्स पता हो। तो मेरा यही काम है कि आपको अवेयर करूं, तो आप सबको अवेयर करो, आपका ये काम है कि आप सबको अवेयर करो, सब तक ये लेक्चर पहुंचाओ। इधर व्हाट्सएप ग्रुप में आलतू फालतू चीजें चलती रहती हैं, ये पहुंचाओ। चलो, ये मेरा इंस्टा है, अभी बहुत जल्द मैं उत्तराखंड आ रहा हूं दोस्तों, आप मुझे इंस्टा पे मैसेज करिए अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, मैं बिल्कुल आपसे मिलूंगा। कुछ रहिए, पढ़ते रहिए, this is Siddhant Agnihotri.